आई दोस्तो टाइप आफ मेट्रिक्स में जीरो मेट्रिक्स की बात करते हैं दोस्तो जीरो मेट्रिक्स किसको कहते हैं इसकी अंडरस्टैंडिंग लेते हैं और वो कैसे रिप्रेजेंट होता है उसकी भी अंडरस्टैंडिंग लेते हैं दोस्तो जीरो मेट्रिक्स वो मेट्र को बोलते हैं zero matrix अगर matrix square matrix हो और अगर matrix non square matrix हो दोनों ही case में ये concept चलता है कि अगर आपके element की value zero हो गई तो वो zero matrix के लाईगी दोनों के example मैं आपको दे जाएता हूँ square matrix मैंने ले ली square matrix का जैसे मैंने a square matrix ले ली यहापे इसके element बना जाता हूँ तो इसके element होगी, यहाँ पे 0, यहाँ भी 0, यह भी 0, यह भी 0, सारे के सारे element 0 हो गए, order था इसका 2 cross 2, तो यह क्या कहलाएगी, यह 0 matrix कहलाएगी, ठीक है, similarly अगर मैं non square matrix की बात करूँ, इसके element देख लेते हैं, 0, 0, 0, एक row है, 3 column है, order अगर लिखूं तो 1 by 3, इस तरह से लि है, क्योंकि element देखिए, 0 है, क्योंकि element देखिए, element की value 0 है, इसमें, और इसी type के matrix बना लेते हैं, और देखते हैं, किस किस type के sample हमें देखने को मिलते हैं, कही कही बुक्स में हमें 0 matrix को, ऐसे O से represent किया होता है, capital O से, ऐसे बताने के लिए, मैं O बना लेता हूँ, जिससे वो rows 2 है, यहाँ पर, number of column यहाँ पर 3 है, यह भी देखिए, 0 matrix कहलाएगा, यह क्या है, 2 cross 3 का 0 matrix है, single row की बात करें, तो यह देखिए, यहाँ पर अगर मैं, तो यह भी 1 cross 3 का 0 matrix कहलाएगा, और अगर मैं single column बनाता हूँ, next example में दिखाता हूँ, वो भी दोस्तों 0 matrix ही कहलाएगा इसका order हो जाएगा 3 cross 1, तो इस तरह से हम 0 matrix के different samples देख सकते हैं, तो यह लिख देते हैं, यह क्या है, samples of 0 matrix, ठीक है ना, 0 matrix के sample है, जी मैंने sample आपको देखा, इस type से 0 matrix हो सकती है, तो इस तरह से हम type of matrix में 0 matrix की understanding ले सकते हैं, इसकी concept को समझ सकते हैं, concept यह ही है कि value of each element यहाँ पर 0 होने वाला है, ठीक है, I hope आपको कावे अच्छा लगाओगा, keep learning, keep learning, thank you